तक में आप सबी का स्वागत है 11 जुलाई 2021 को उत्री अंडमान समंद्र और उस्ते सटे म्यानमार तट पर कम दबाव का शेत्र बनने की संभावना जताई जा रही है 9 जुलाई से 12 जुलाई तक अंडमान सागर में तेज हवा की गती और तूफानी मौसम रहने की संभावना है भारती तटरक्षक बल ने मचसे अधिकारियों सहित नागरिक प्रशासन के साथ मौसम की जानकारी साजागी अंडमान ददा निकुबार शेत्र में विबिन स्थानों पर तटरक्षक स्टेशन स्थान्य मचसे अधिकारियों के समन्वाई से मचली पकड़ने वालों को समुन्दर के खराब मौसम के बारे में चेतावनी दे रहे है और मचवारों को 9 जुले से 12 जुले तक समुन्दर में ना जाने की सला दे रहे है तटरक्षक बलगे जहाज समुन्दर में जा चुके मचवारों को वापस समुन्दर से लोट आने की सला दे रहे है अंडमांददा निकुबार शेत्र के सभी तत्रक्षक पतिश्ठानों और जहाज को सतर्क कर दिया गया है साथी भारत के तत्रक्षक के द्वारा हेल्पलाइन नमबर भी दिया गया है कोस्टगार्ड SAR एजनसी हेल्पलाइन नमबर 1554 स्टेट एमर्जेंसी ओपरेशन सेंटर हेल्पलाइन नमबर 1070 और डिस्ट्रिक एमर्जेंसी ओपरेशन सेंटर हेल्पलाइन नमबर 1077 पर संपर्ख कर सकते हैं अंदमान से जुड़ी सभी छोटी वड़ी खबरे देखने के लिए हमारे अपने न्यूज आप तक यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें हमारा अपना न्यूज आप तक आप सच देखेगा अंदमान